हैमर पिलास है वो नीचे गिर जाएगा। देखिए। हेलो गाइज, मैं हूं omprakash. आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं electromagnet. तो गाइज electromagnet को कैसे बनाया तो गाइज electromagnet को कैसे बनाया जाता है, आइए हम इस वीडियो में दिखाते हैं। तो गाइज ये है देखिए electromagnet, हम इसे कैसे बनाए हैं आप लोगों को हम बताते हैं। तो सबसे पहले ये जो दिख रहा है वो ट्रांसफार्मर की कोर है और यहाँ पे जो दिख रही है देखिए ये कॉपर की वायर है। ये जो हमने कॉइल बनाए हैं, अगर आप कॉइल बनाना नहीं आता है तो मेरे चैनल पे वीडियो अपलोड है, आप वहां जाकर देख सकते हैं कि कॉइल को कैसे बनाया जाता है। कॉइल में दो पॉइंट होती है, जहां से हम कॉपर वायर को हम लपेटना स्टार्ट करते हैं, एक पॉइंट वो हो जाती है और जो एंड में बचता है दूसरी पॉइंट ये हो जाती है। तो देखिए दोनों पॉइंट यहाँ पे है दोस्तों, एक यहाँ पॉइंट है और एक यहाँ पे पॉइंट है। तो हम इस दोनों पॉइंट में हम 12 वोल्ट डीसी battery सप्लाई देने वाले हैं, तब ये बन जाती है electromagnet. तो आइए हम इसे ट्राई करते हैं कि ये है देखिए electromagnet बनाने के लिए battery, दो battery ये है और दो battery यहाँ है दोस्तों, और एक battery ये है। तो आइए अब हम इस battery का पावर देखते हैं। देखिए 12 वोल्ट 42 एम्पियर का ये battery है। तो हम सबसे पहले 12 वोल्ट से हम electromagnet बनाएंगे और उसके बाद हम 24 वोल्ट से electromagnet बनाएंगे, उसके बाद 48 वोल्ट से हम electromagnet बनाएंगे। सबसे पहले हम 12 वोल्ट से हम electromagnet बनाते हैं, कितना पावरफुल electromagnet बनता है। तो आइए हम वायर को फिट करता हूँ। तो गाइस देखिए दोनों तरफ वायर को हम कनेक्ट कर चुके हैं। तो ये है दोनों वायर के एंड पॉइंट, पॉजिटिव नेगेटिव। देखिए सो गाइस, तो ये देखिए electromagnet बन चुकी है दोस्तों। देखिए इसमें स्पार्क भी जनरेट हो रहा है। तो देखिए मेरे पास कुछ देखिए आयरन्स की पीस है, हम इसे पहले देखते हैं। ये देखिए electromagnet के कारण ही देखिए इसमें चिपक जाता है। देखिए ये देखिए हैमर भी चिपक गया है। देखिए हम इसका सर्किट कंप्लीट कर रहे हैं फिर से। देखिए यहाँ पे देखिए स्पार्क जनरेट हो रहा है।
तो देखिए गाइस इसका सर्किट कंप्लीट हो गया। तो ये electromagnet देखिए बन रहा होगा। देखिए ये कितनी आसानी से हैमर को देखिए चिपका लिया है। मेरे पास एक बोल्ट है, हम इस बोल्ट को देखते हैं ये बोल्ट चिपकती है या नहीं। देखिए सो गाइस, तो ये जो बोल्ट है वो नहीं चिपक रही है। इसका मतलब है कि ये जो बोल्ट है वो आयरन का नहीं बना हुआ है, कोई दूसरा मेटल का बना हुआ है। देखिए इसमें नहीं चिपक रहा, और यही देखिए इस पिलास चिपक रहा है, ये नहीं चिपक रहा। देखिए ये दोनों चिपक गया है दोस्तों, और ये देखिए ये बोल्ट नहीं चिपक रहा है। देखिए ऐसा ही हम इसका कनेक्शन को ब्रेक करेंगे, ये जो हैमर पिलास है वो नीचे गिर जाएगा। देखिए गिर गया दोस्तों। फिर से हम इसका सर्किट कंप्लीट करते हैं। देखिए मेरे पास एक गियर भी है, हम इस गियर को भी कनेक्ट करके दिखाते हैं। देखिए गियर भी देखिए बहुत ही आसानी से चिपक चुका है। अब हम इसे ब्रेक करते हैं सर्किट को। सो गाइज तो देखते हैं कितना अच्छा से ये काम करता है। तो अब हम ट्राई करने वाले हैं 24 वोल्ट 82 एम्पियर से, तो कितना पावरफुल electromagnet बनता है हम इसे ट्राई करके आप लोगों को हम दिखाते हैं। तो आइए हम इसका सर्किट कंप्लीट कर लेते हैं। सो गाइज तो आइए अब हम 24 वोल्ट का सर्किट हम कंप्लीट करते हैं और फिर हम देखते हैं कि कितना पावरफुल electromagnet बनता है। तो गाइज 24 वोल्ट का सर्किट पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। तो गाइज देखिए इसका तो देखिए यह है मोटर, हम इसे लिफ्ट करते हैं। देखिए लिफ्ट हो गया है दोस्तों। देखिए बहुत ही आसानी से ये मोटर को देखिए लिफ्ट कर लिया है। अब हम इसे देखिए छोड़ा, इस कनेक्शन को हम ब्रेक करेंगे तो ये नीचे गिर जाएगा दोस्तों। तो गाइज अभी देखिए इसमें नहीं चिपक रहा है, और जब हम इसका कनेक्शन सर्किट को हम कनेक्ट कर देते हैं तो देखिए चिपक जाता है, और ये देखिए बहुत ही आसानी से लिफ्ट कर लेता है। अब जैसा ही हम इसको कनेक्ट करते हैं ये देखिए निकल जाता है। देखिए सो गाइस, तो आइए अब हम डिस्क ब्रेक को हम सटा के देखते हैं।
देखिए गाइस, बहुत आसानी से इसे भी कैरी कर रहा है। अब हम इसका कनेक्शन को ब्रेक, इसका जो कनेक्शन है हम छुड़ाते हैं। सो गाइस देखिए अचानक से नीचे गिर जाता है। देखिए ये battery बहुत ही ज़्यादा डिस्चार्ज है। देखिए दोनों प्लस माइनस पे कनेक्ट करने पे भी कोई स्पार्क, बहुत ही कम स्पार्क जनरेट हो रहा है। देखिए battery बहुत ही ज़्यादा डिस्चार्ज है, चार्ज नहीं किया गया है। सो गाइस इसमें बहुत ही ज़्यादा वजन होने के कारण ये जो यूपीएस है उठ नहीं रहा है दोस्तों। देखिए ये हिला डुला के रह जाता है लेकिन ये उठता नहीं है। देखिए इसमें बहुत ही ज़्यादा वेट होने के कारण देखिए। तो गाइज अब हम सीरीज करने वाले हैं 48 वोल्ट battery. तो देखिए मेरे पास 4 battery है, 12-12 वोल्ट के 42-42 एम्पियर का ये battery है। तो देखिए मेरे पास ये वायर कनेक्टर है, हम इस कनेक्टर से इसे हम battery को सीरीज करने वाले हैं। तो गाइज ये जो है देखिए 48 वोल्ट का battery सीरीज हो चुका है। इसका सर्किट अभी यहाँ देखिए ये ब्रेक किया हुआ है। हम इस सर्किट को हम यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। इस नेगेटिव पॉइंट में हम इसे कनेक्ट करने के बाद हमें 48 वोल्ट मिलेगा। तो अब हम 48 वोल्ट से ट्राई करने जा रहे हैं यूपीएस को उठाने के लिए। देखिए इसका कनेक्शन हो चुका है। सो गाइस तब पर भी इसे नहीं उठा पा रहा है। सो गाइस तो देखिए इसका जो कनेक्शन है छूट गया है। आज हम इस electromagnet के हेल्प से हम चार्जर को अब लिफ्ट करवाने वाले हैं। देखिए ये देखिए, इसका करीब करीब वजन 10 kg है। बहुत ही आसानी से इसे लिफ्ट कर लेता है। सो भाई अब हम इसको उठाने वाले हैं। देखिए इसमें दोनों डिस्क ब्रेक भी कनेक्ट कर चुके हैं। देखिए एक डिस्क ब्रेक इधर है और एक डिस्क ब्रेक इधर है। सो भाई दोनों डिस्क ब्रेक और मोटर का वजन मिला के 15 kg तक है दोस्तों ये। और हम देखना चाहते हैं कि 15 kg तक 15 kg का वजन उठा पाता है या नहीं। देखिए गाइज, ये कितनी आसानी से इसे लिफ्ट कर लिया है। तो मेरा क्या, I think कि मेरा नस नस में experiment है, क्योंकि मैं इसी के लिए ही तो पैदा ही हूँ। तो एक बार फिर से हम ट्राई करते हैं। सो गाइस, ये तो फेल हो चुका है इस बार, हम फिर से देखते हैं। देखिए गाइस, ये अच्छी तरीक़ा से उठा चुकी है। देखिए इसका कनेक्शन लूज करने पे ये गिर जाएगा। तो गाइस ये देखिए ट्रांसफार्मर की क्या हाल हो चुकी है, बहुत ही ज़्यादा हीट हो चुकी है। तो electromagnet का जो कॉइल है देखिए बहुत ही ज़्यादा हीट हो चुकी है। देखिए इसमें ये देखिए लट लट निकल रहा है। ये इसमें हम सेलो टेप चिपकाए थे दोस्तों, वो पिघल गया है। जो इसमें प्लास्टिक था वो पिघल गया है। देखिए देखिए कैसा चिपक रहा है, बहुत ही ज़्यादा हीट हो चुकी है। लेकिन गाइस ये जो electromagnet का कॉइल है, अगर हमारा battery चार्ज हो जाता तो बहुत ही जल्दी इसका जो कॉइल है वो जल जाता। बहुत ही ज़्यादा पावरफुल electromagnet बनाने के लिए ये जो कॉइल है इसमें बहुत ही अधिक टर्न लगाया जाता है, और वो भी इसका जो कॉइल कॉपर कॉइल का जो नंबर होता है वो 36 नंबर वायर को लगाया जाता है। जितना ज़्यादा हम टर्न्स देंगे उतना ज़्यादा हाई पावर का electromagnet बनेगा दोस्तों। लेकिन हमने इसमें, मेरे पास वायर नहीं था, मेरे पास 15 नंबर का कॉपर वायर था, हमने उसी से ट्राई करने के लिए electromagnet बनाया। तो देखिए बहुत ही अच्छा तरह से वर्क भी कर रहा है। अब हम एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल electromagnet बनाएंगे और फिर आप लोगों को हम दिखाएंगे। उसमें से 100 kg तक लिफ्ट कर सकता है दोस्तों, बहुत ईजिली से 48 वोल्ट से 100 kg तक हम उसे लिफ्ट करवा सकते हैं।
तो अगला जो मेरा वीडियो electromagnet से रिलेटेड होने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि हम electromagnet से हम वॉकिंग करने वाले हैं, वो भी उल्टा लटक के। तो गाइज इस वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूले और लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। तब तक के लिए जय हिंद।